तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, घर पे होंगे और स्वस्थ होंगे। तो आज हम लोग इस वीडियो में उषा चैप्टर के Objective Question आंसर को देखने वाले हैं, जो शमशेर बहादुर सिंह के द्वारा लिखा गया हुआ है। इससे पहले इस चैप्टर के सारांश का वीडियो हम लोग देख चुके हैं। अगर अभी तक आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो कृपया करके प्लेलिस्ट में जाइए हिंदी फॉर 2021 और उस वीडियो को देख लीजिए, ताकि आप घर बैठे बैठे बोर्ड एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सके। और ये चैप्टर नंबर 8 है। इससे पहले भी मैं कई सारे चैप्टर का वीडियो बना करके अपलोड कर चुका हूँ, वो वीडियो भी आपको उसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। तो चलिए हम लोग Objective Question को शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कह रहा है, शमशेर ने कब लिखना प्रारंभ किया, यानी कि शमशेर बहादुर सिंह जो है वो कब से कविता लिखना शुरू कर दिए। तो माना ये जाता है कि शमशेर बहादुर सिंह 1932-33 से जो है ना सो लिखना शुरू कर दिए। तो यहाँ पे सही आंसर ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, उषा कविता के कवि कौन हैं? तो शमशेर बहादुर सिंह है, तो सही आंसर बी हो जाएगा। दूसरा सप्तक कब प्रकाशित हुआ? तो दूसरा सप्तक जो है वो आपको 1951 में जो है प्रकाशित हुआ, तो सही आंसर जो है सो बी हो जाएगा। शमशेर को किस नाम से पुकारा जाता है? तो शमशेर हिंदी, अगर आधुनिक हिंदी में देखेंगे, आधुनिक हिंदी साहित्य में देखेंगे तो बहुत ही फेमस ये कवि हैं, इसीलिए इसको जो है सो कवियों के कवि के नाम से जो है सो लोग जानते हैं, यानी कि सही आंसर जो है सो सी हो जाएगा। उषा का जादू कब टूट जाता है? यानी कि उषा का जादू जो रहता है, जैसे मैं सारांश में समझा ही चुका था कि जब धूप निकलती है, जब सूरज निकलती है, तो उससे पहले जो है बादल का दृश्य, आसमान का दृश्य देखने में कुछ और ही बात रहती है, और वो जो दृश्य कब टूटने लगता है, लालीपन हो, कालापन हो, नीलापन, ये सब कब खत्म हो जाता है? तो सूरज निकलने के बाद। जैसे ही सूरज निकल जाता है वैसा ही उषा का जो एक जादू होता है वो जादू जो है सो टूटने लगता है, खत्म होने लगता है। तो सही आंसर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है, शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कब हुआ था? तो शमशेर बहादुर सिंह का जन्म जो है 1911 ईस्वी में हुआ था। शमशेर बहादुर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो शमशेर बहादुर सिंह का जन्म जो है उत्तराखंड में हुआ था। तो सही आंसर जो है सो सी हो जाएगा, है ना, देहरादून उत्तराखंड में जन्म हुआ था, तो सी हो जाएगा सही आंसर। अगला क्वेश्चन कह रहा है, शमशेर की प्रतिनिधि कविताएं नामक काव्य कृति का संपादन किसने किया था? तो ये जो प्रतिनिधि कविताएं हैं इसका जो संपादन जो है डॉक्टर नामवर सिंह जो है सो किए थे। तो सही आंसर जो है सो ए हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन नंबर 9 कह रहा है, काल तुझे यूं हो रही मेरी, टूटी हुई बिखरी हुई, कहीं बहुत दूर से सुन रहा हूँ, सुकून की तलाश आदि किसकी रचना है? तो ये सारी रचना जो है शमशेर बहादुर सिंह की है, तो सही आंसर ए हो जाएगा।
शमशेर ऐसे कवि हैं जो अपना असर धीरे धीरे डालते हैं, यह कथन किसका है? तो ये बात जो है सो अरुण कमल जो है सो कहे थे, तो सही आंसर जो है सो सी होगा। शमशेर बहादुर सिंह ने किस स्थान से बीए किया था? तो इलाहाबाद से ये जो है सो अपना बीए जो है सो फाइनल किए थे, तो सही आंसर बी हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। शमशेर बहादुर सिंह के माता पिता का क्या नाम था? तो शमशेर बहादुर सिंह के माता पिता का नाम, माता का नाम जो है प्रभु देई था और पिताजी का नाम तारीफ सिंह था, तो सही आंसर सी हो जाएगा। जादू टूटता है इस उषा का अब सूर्योदय हो रहा है, यह पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो उषा से ली गई है, सही आंसर ए होगा। शमशेर बहादुर सिंह की पत्नी का नाम क्या था? तो शमशेर बहादुर सिंह के पत्नी का नाम धर्म देवी था, सही आंसर बी होगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है प्रभातकालीन आकाश कैसा होता है? तो सुबह के वक्त जो है जब उषा नहीं निकला हुआ रहता तो उस वक्त जो है आकाश का रंग जो है सो नीले शंख जैसा होता है। अगला क्वेश्चन है किसका जादू टूटता है? तो उषा का जादू जो है सो टूटने लगता है, टूट जाता है, सही आंसर ए होगा। चुका भी नहीं पा रहा हूँ, ये जो है सो किसका, ये एक, ये किसकी कृति है? तो शमशेर बहादुर सिंह की, तो सही आंसर ए हो जाएगा। शमशेर बहादुर सिंह ने किस कोश का संपादन किया? उर्दू हिंदी कोश का, सही आंसर सी होगा। शमशेर बहादुर सिंह ने 1978 ईस्वी में किस देश की यात्रा की? तो सोवियत संघ का यात्रा जो है सो 1978 में शमशेर बहादुर सिंह ने की थी, तो सही आंसर बी होगा। तो ये 19 Objective Question आंसर थे उषा चैप्टर से। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।